नमस्कार जी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मैं रविकान्त त्रिपाठी एक बार फिर आपके सामने हूँ और बहुत सारे हमारे ऐसे फॉलोअर्स हैं, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो बीच में मुझसे कह रहे थे, सर काफ़ी लंबा गैप चला गया वीडियो में, तो थोड़ा सा मैं इसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ और कुछ व्यक्तिगत मजबूरियाँ भी थी, थोड़ा सा मैं आउट ऑफ स्टेशन भी हो गया था जिसकी वजह से वीडियो अपलोड करने में टाइम लगा, लेकिन अब मैं फिर से आ गया हूं और सारे वीडियोज एकदम बैक टू बैक आपके साथ चलेंगे। तो फिर आइए शुरू करते हैं। शुरू करने के पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि जिन लोगों ने भी अगर मेरा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और यदि मेरा आज का वीडियो ये सेशन आपको अच्छा लगे तो उसको लाइक जरूर कर लीजिएगा। जहां कहीं कोई क्वेश्चन बनता है या कोई ऐसा सजेशन आता है तो उसको आप हमारे कमेंट बॉक्स में दे दीजिए, मैं उसका सॉल्व करके रिजल्ट आपको दे दूंगा। आज हमारा नया चैप्टर है सेकेंड ईयर से। सेकेंड ईयर यानी उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद यूपी बोर्ड से जो लोग भी पढ़ रहे हैं उनके लिए सेकेंड ईयर के हिंदी का ये हमारा अगला पाठ है नौका विहार, सुमित्रा नंदन पंत जी के द्वारा लिखा हुआ पद्य खंड से हम लोग आज शुरू कर रहे हैं। ये नौका विहार का पहला वीडियो है, मैं आज शुरू कर रहा हूं। सुमित्रा नंदन पंत की लेखनी है ये नौका विहार, मानवीकरण अलंकार का सबसे सुंदर पाठ। प्रकृति जन चीजों में मानवीकरण किया गया है, यानी नदी को, धारा को, आसमान को, तमाम सारी चीजों का मानवीकरण करके देखिए कितना सुंदर लिखते हैं ये। आगे बढ़ने के पहले एक छोटा सा फ्लैशबैक लेंगे हमारे सुमित्रा नंदन पंत जी के बारे में। सुमित्रा नंदन पंत प्रकृति के सुकुमार कवि कहे जाते हैं। प्रकृति के सुकुमार कवि मतलब इतने सुकोमल कवि हैं कि प्रकृति का वर्णन जितना बेहतर इन्होंने किया है, मुझे नहीं लगता इससे बेहतर वर्णन किसी अन्य कवि ने किया होगा। खैर करें भी क्यों ना, कुमाऊं जनपद के कौसानी में इनका जन्म हुआ है। कुमाऊं ये एक जिला है उत्तराखंड का, संप्रति पहले उत्तर प्रदेश में ही हुआ करता था, वर्तमान में ये उत्तराखंड का जिला है। जब आप बद्रीनाथ केदारनाथ वगैरह की यात्रा पे जाएंगे ना, तो जैसे ही हरिद्वार से आगे बढ़ेंगे तो देहरादून के आगे अल्मोड़ा, अल्मोड़ा के बाद कुमायूं, और कुमायूं के अंदर कौसानी। आह क्या बात है, कितना सुंदर, एकदम स्वर्ग जैसा स्थान है कौसानी का। बहुत सारे लोग हिल स्टेशन पे घूमने के लिए कौसानी जाते हैं। तो वहां की जो वातावरणिक जो सुंदरता है ना, उसका बड़ा गहरा प्रभाव सुमित्रा नंदन पंत के ऊपर पड़ा है। और यही कारण है कि प्रकृति को जितने नजदीक से इन्होंने लिखा है उतना शायद कोई नहीं लिखेगा। पढ़ाई हुई है इनकी इलाहाबाद में, सेंट म्योर क्रिश्चियन कॉलेज में इन्होंने पढ़ाई की। यह अलग बात है कि दो साल पढ़े, उसके बाद महात्मा गांधी जी का असहयोग आंदोलन इनके सिर पर चढ़ के लगा डांस करने, और ये कॉलेज छोड़ करके असहयोग आंदोलन कूद गए। लेकिन इलाहाबाद के नजदीक रहने का फायदा यह मिला कि इनको गंगा से बड़ा प्रेम हुआ, और प्रस्तुत कविता ये गंगा पर ही आधारित है। आइए चलते हैं, सुनते हैं, अच्छा लगेगा। एक बार फिर से आपका स्वागत है। जो लोग भी हमारे सेशन में लाइव जुड़ रहे हैं और जो लोग भी वीडियो के माध्यम से देख रहे हैं, सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते चलिएगा। और हम आज एक एक शब्द का अर्थ देखते हुए, एक एक अलंकारों का प्रयोग देखते हुए, जहां कहीं भी संधि समास आएगा सब चीजों की व्याख्या करते हुए चलेंगे। और मुझे लगता है कि आज का सेशन पिछले सारे सेशन से सबसे बेहतर होगा। तो आइए शुरू करते हैं। मैं रविकान्त त्रिपाठी, फिर से आपका स्वागत।
कहती है कविता, शांत स्निग्ध ज्योत्सना उज्ज्वल अपलक अनंत नीरव भूतल, शैकत सैया पर दुग्ध धवल तनवंगी गंगा ग्रीष्म विरल, लेटी है श्रांत क्लांत निश्चल, तापस बाला गंगा निर्मल शशिमुख से दीपित मृदु करतल, लहरे उर पर कोमल कुंतल, गोरे अंगों पर सिहर सिहर लहराता तार तरल सुंदर, चंचल अंचल सा नीलांबर। चंचल अंचल सा नीलांबर साड़ी की सिकुड़न सी जिस पर शशि की रेशमी विभा से भर सिमटी है वर्तुल मृदुल लहर। सिमटी है वर्तुल मृदुल लहर। कहते हैं शांत स्निग्ध ज्योत्सना उज्जवल। देखिए सौ वर्ण की बार बार आवृत्ति अनुप्रास अलंकार पहले दिखाई दे रहा है। चलते हैं, स्नांत स्निग्ध ज्योत्सना उज्जवल, शांत है, स्निग्ध यानी चिकनी है, ज्योत्सना यानी प्रकाश, उज्जवल कैसा उज्जवल, ज्योत्सना जैसा, मतलब प्रकाश के समान उज्जवल है। यानी उज्जवल की उपमा भी ली तो किससे ली, प्रकाश से लिया। यानी शांत है, स्निग्ध है और ज्योत्सना यानी प्रकाश के समान उज्जवल है। कौन? अपलक। आगे फिर देखिए विशेषण प्रयोग चल रहा है, अभी कौन का भी आगे अंदाजा मिलेगा। अपलक, पलक गिरने के बिना, यानी लगातार एकटक। अनंत, जिसकी सीमा का पता नहीं है, असीम, अन अनंत, जिसका अंत नहीं पता चल रहा है। नीरव, बिना किसी रव के, बिना किसी आवाज के, बिना किसी घोष के, भूतल धरती के तल पर। देखिए लगातार विशेषण आया, शांत है, स्निग्ध है, ज्योत्सना जैसी उज्जवल है, अपलंक यानी लगातार है, अनंत जिसकी सीमा का कोई ठिकाना नहीं है, नीरव बिना किसी शोर शराबे के, भूतल यानी धरती पर। सैकत सैया पर दुग्ध धवल, सैकत बालू, सैकत मतलब बालू, नोट करेंगे, सैकत सैया पर दुग्ध धवल, बालू के बिस्तर पे दूध जैसी सफेद, कौन? तनवंगी गंगा। गंगा कैसी गंगा? तनवंगी। तनवंगी मतलब पतली। क्योंकि गंगा का मानवीकरण किया है एक स्त्री से और स्त्री के शरीर की काया का आभास लिया है सुमित्रा नंदन पंत ने, तो आप भी वहीं से देखेंगे तनवंगी शब्द का आता है दुबली पतली, एक सुंदर स्त्री जैसे दुबली पतली होती है वैसे ही गंगा, तनवंगी गंगा। और ये गंगा तनवंगी क्यों है? क्योंकि ग्रीष्म विरल, क्योंकि गर्मी में विरल हो गई है, गर्मी में नदियों में जल कम हो जाता है, गर्मी का समय है, गंगा जी यानी दुबली पतली सुंदर सी गंगा बालू के सैया पर लेटी हुई है। तापस बाला गंगा निर्मल शशिमुख से दीपित मृदु करतल, लहरे उर पर कोमल कुंतल।
गंगा कैसी है? तापस बाला जैसी है। तापस बाला यानी तपस्वी की लड़की, किसी सन्यासिनी स्त्री की तरह दिखाई दे रही है, यानी शांत है, उसके अंदर चंचलता दिखाई नहीं दे रही है, इसलिए शांत दिखाई दे रही, तो तपस्वी बाला की तरह दिखाई दे रही है। और शशिमुख से दीपित मृदु करतल, और मृदु करतल जो उसके मुलायम जो तल है ना, कर का मतलब वैसे तो हाथ होता है, लेकिन यहाँ करतल का तात्पर्य है पानी का जो ऊपर का जो तल है उसको हाथ के तल के बराबर मान लिया, मानवीकरण कर दिया, गंगा को मानव मान लिया, एक स्त्री मान लिया। तो गंगा के जितने भी आकार प्रकार हैं सबको मानव अंगों से ये जोड़ के चलेंगे। तो कह क्या रहे हैं कि तपस्वी की बालिका के रूप में निर्मल यानी स्वच्छ गंगा क्या है? शशिमुख से दीपित मृदु करतल, शशिमुख चंद्रमा का प्रकाश पड़ने से एकदम साफ सुंदर दिखाई दे रही है। आगे लिखते हैं लहरे उर पर कोमल कुंतल, कुंतल का मतलब होता है बाल, कुंतल का मतलब बाल। यहाँ पे जो लहरें उठ गिर रही है ना, तो जो लहरें उठती हैं उस पर तो चंद्रमा का प्रकाश पड़ता है, लेकिन लहरों के जो अपोजिट साइड का हिस्सा होता है वहाँ अंधेरा छा जाता है। उनको यह आश्रय लिए हैं, कह रहे हैं कि जो लेटी हुई गंगा है ना, उनके हृदय पे कोमल बाल लहरा रहे हैं, यानी लहरों में जो छाया प्रतीत हो रही उसको बालों का आश्रय ले लिया। लहरे उर पर कोमल कुंतल, यानी उनके हृदय पे कोमल बाल लहरा रहे हैं। आगे कहते हैं गोरे अंगों पर सिहर सिहर। गंगा का रंग कैसा है? गोरा है। कैसे पता गोरा है? क्योंकि बालू की शैया पर लेटी हैं, पानी तो रंगहीन होता है, ऊपर से चांदनी छन के आ रही है, तो गंगा कैसी दिख रही है? गोरी दिखाई दे रही है। करे गोरे अंगों पर सिहर सिहर धीरे धीरे, गोरे अंगों ने गंगा के शरीर पर धीरे धीरे लहराता तार तरल सुंदर, तार रूपी तरल, ऐसा लग रहा है कि चांदनी के तार बिछे हुए हैं, ऐसा तरल सुंदर पानी लहरा रहा है। चंचल अंचल सा नीलांबर, चंचल अंचल यानी आंचल कैसा है उनका? चंचल है, हिल डुल रहा है। कौन सा आंचल? नीलांबर, आसमान। आसमान की प्रतिच्छाया जब पानी में पड़ रही है तो कवि कह रहा है ऐसा प्रतिभाषित होता है कि गंगा के शरीर पर आसमान का जो आंचल है वो चंचलता पूर्वक हिल रहा है, लहरा रहा है। और अंत में कहते हैं अंतिम पंक्ति, साड़ी की सिकुड़न सी जिस पर शशि की रेशमी विभा से भर सिमटी है वर्तुल मृदुल लहर। वर्तुल मतलब गोल, जहाँ पे भंवरे बन रही हैं। अब उसके बारे में देखिए, पानी में कुछ स्थान होते हैं ना जहाँ पे थोड़ी सी भंवर बन जाती है, गोल गोल लहरें उत्पन्न होने लगती हैं। तो कह रहा है क्या, साड़ी की सिकुड़न सी जिस पर, ऐसा लग रहा है कि वहाँ साड़ी की सिकुड़न बन गई है। गंगा की जो साड़ी है ना उसकी सिकुड़न प्रतिभाषित हो रही है, और वह सिकुड़न कैसी है? शशि की यानी चंद्रमा की रेशमी विभा, विभा का मतलब भी होता है चांदनी यानी प्रकाश, चंद्रमा के प्रकाश से इस तरह से वह भर जा रही है सिकुड़न कि प्रतीत हो रहा है कि यह गंगा के शरीर पर जो साड़ी पहनी हुई साड़ी में सिकुड़न आ गई है।
वर्तुल गोल गोल जो लहरें, मृदुल यानी मुलायम, गोल गोल जो मुलायम लहरें गोल गोल हो जा रही है ना, लग रहा है कि गंगा के शरीर पे जो साड़ी है ना वो आसमान की लहरों की तरह है। अगला स्टेंजा देखेंगे। कवि क्या करेगा? चांदनी रात का प्रथम पहर हम चले नाव लेकर सत्वर, सिकता की सस्मित सीपी पर मोती की ज्योत्सना रही विचर। लो पाले चढ़ी उठा लंगर, मृदु मंद मंद मंथर मंथर लघु तरणी हंसनी सी सुंदर, तिरखोल रही पालों के पर। तिरखोल रही पालों के पर, निश्चल जल के शुचि दर्पण पर बिंबित हो रजत पुलिन निर्भर, दुहरे लगते ऊंचे क्षण भर। काला कांकर का राजभवन सोया जल में निश्चिंत प्रमन, पलकों पर वैभव स्वप्न सघन। कह रहे हैं चांदनी रात का पहला पहर है, यानी अभी रात की शुरुआत हो रही है। रात कैसी है? चांदनी रात है। चांदनी रात है तभी तो चंद्रमा की छाया पड़ रही है। कह रहे चांदनी रात का पहला प्रहर यानी रात की शुरुआत हुई है और हम सभी चले नाव लेकर सत्वर। त्वर का मतलब जल्दी से, एक्सिलरेटेड है। एक्सेलरेशन को हिंदी में बोलते हैं त्वरण। सत्वर त्वर के साथ यानी जल्दी से, यानी हम नाव को तेजी से आगे बढ़ाए, यानी हम लोग गंगा में नाव लेकर उतरे हैं। कौन सी नाव? जो तेजी से बढ़ी है आगे। चांदनी रात का पहला प्रहर है। सिकता की सस्मित सीपी पर, मैंने पहले बताया था सिकता मतलब बालू। सिकता की सस्मित, सस्मित मतलब आश्चर्यचकित। सीपी पर, सीपी यानी जो सीप होता है, मोलस्का संकर सीप होता है ना, इसको ऐसे बीच में खुल जाता है, बीच में लोग बताते हैं कि उसमें मोती आ जाता है। सिकता की सस्मित सीपी पर, सिकता की सस्मित सीपी पर मोती की ज्योत्सना रही विचार। चांदनी प्रकाश पड़ने से ऐसा लग रहा है कि उसके अंदर मोती की ज्योत्सना आ गई है, मोती का प्रकाश निकल रहा है। आगे कह रहे हैं लो पाले चढ़ी उठा लंगर। जो लंगर बांधा गया था ना नाव ताकि बह न जाए, वह लंगर उठा लिया गया और पाल यानी तिरपाले चढ़ गई, जो हवा का दबाव देगी तो नाव आगे बढ़ेगी। <clears throat> लो पाले चढ़ी उठा लंगर, लंगर खींच लिया गया, पाले चढ़ गई और नाव आगे बढ़ गई। नाव कैसे बढ़ रही है? मृदु मंद मंद मंथर मंथर लघु तरणी। तरणी मतलब नाव, तरणी मतलब नाव। नाव कैसी है? मृदु, धीरे धीरे, मंथर मंथर, आराम से। मंथर का मतलब भी होता है धीरे। मृदु मंद मंद मंथर मंथर, ये देख रहे हैं लगातार अनुप्रास अलंकार आ रहा है। मृदु धीरे धीरे, मुलायम आराम से, मंद मंद धीरे धीरे, मंथर यानी स्थिरता के साथ नाव आगे बढ़ रही है। और यह नाव कर क्या रही है? धीरे धीरे अपने पालों को जब चढ़ा रही है, जब नाव में तिरपाले चढ़ रही तो ऐसा लग रहा है लघु तरणी यानी छोटी नाव कैसी लग रही है? हंसिनी जैसी सुंदर लग रही है, जो तिर खोल रही पालों के पर, जो धीरे धीरे पाल रूपी अपने पंख खोल रही है। यानी नाव की जब पालें चढ़ने लगी तो वह छोटी नाव ऐसा प्रतीत हो रही है कि कोई हंसनी है पानी में जो धीरे धीरे अपने पंखों को खोल रही है।
आगे कहते हैं, निश्चल जल के शुचि दर्पण पर बिंबित हो रजत पुलिन निर्भर। निश्चल जल के, ऐसा जल जो हिल नहीं रहा है, निश्चल जिसमें हलचल नहीं है, निश्चल जल के शुचि दर्पण पर, साफ सुंदर दर्पण पे, जल में चेहरा दिखता है ना, पानी में साफ चेहरा दिखता है। कह रहा निश्चल जल के शुचि दर्पण पर, साफ सुथरे दर्पण पर क्या बिंबित हो रजत पुलिन निर्भर। बिंबित हो रहे हैं कौन? रजत पुलिन, चांदी के टुकड़े। पुलिन का मतलब होता है बिंदु, चांदी के टुकड़े। कौन से चांदी के टुकड़े? जो आसमान में तारे खिले हुए हैं। देखिए आसमान के तारों का आश्रय ले रहा है कवि, कह रहा रजत पुलिन निर्भर, जो आसमान में तारे चमक रहे हैं ना, वो छोटे छोटे चांदी के कणों की तरह छाया में बिंबित हो रहे हैं, जल में बिंबित हो रहे हैं, यानी उनका प्रतिबिंब जल में पड़ रहा है। दुहरे लगते ऊंचे क्षण भर, कभी कभी लगता है कि जितना बड़ा वो नहीं उससे दुगना बड़ा हो गया है, क्योंकि जब लहरें हिलती है तो आकृति भी बड़ी छोटी होती रहती है। तो कह रहे हैं जो उसमें रजत के जो कण है ना, जो चांदी के कण जो गंगा की नदी में दिखाई दे रहे हैं ना, वो कभी-कभी लगता है कि जितने ऊंचे आसमान में उससे ज्यादा डबल साइज के बड़े-बड़े दिखाई देने लगते हैं। और कहते हैं काला कांकर का राजभवन, काला कांकर स्थान विशेष का नाम, राजभवन है किनारे, राजभवन का प्रतिबिंब पानी में पड़ रहा है, नदी के किनारे राजभवन है। कह रहा काला कांकर का राजभवन सोया जल में निश्चिंत, जल में निश्चिंत सोया हुआ है, यानी जल में उसका प्रतिबिंब पड़ रहा है, ऐसा लग रहा है कि वो राजभवन जल में आराम कर रहा हो। प्रमन मन से, प्रमन मतलब मन से, पूरे हृदय से, पूरे आराम से वह राजभवन जल में आराम कर रहा है। पलकों पर वैभव स्वप्न सघन, और उसके पलकों पे क्या है? वैभव के स्वप्न है। कैसे? सघन, बहुत पर्याप्त मात्रा में। वैभव यानी ऐश्वर्य, राजभवन है तो उसमें ऐश्वर्य होगा, तो राजभवन का जो ऐश्वर्य है, राजभवन का जो भोग विलास की जो चीजें हैं, चाहे वो मशाले जल रही हो, चाहे जो किले के परकोटे हो, वो सारी चीजें ऐसे पानी में दिखाई दे रही हैं जैसे लग रहा है कि कितना बड़ा वैभव यहां पे शामिल हो। अगला देखेंगे, कहते हैं नौका से उठती जल हिलोर, नौका से उठती जल हिलोर, हिल पड़ते नभ के ओर छोर, विस्फारित नयनों से निश्चल कुछ खोज रहे थे चालक दल, ज्योतित कर जल का अंतस्थल। जिनके लघुदीपों को चंचल अंचल की ओट किए अविरल, फिरती लहरें लुक छिप पल पल, सामने शुक्र की छवि झिलमिल, पैरती परीसी जल में कल। रूपहले कचों में हो ओझल लहरों के घूंघट से झुक झुक दशमी का शशि निज तिर्यक मुख, लिखलाता मुग्धा सा रुक रुक। नौका से उठती जल हिलोर, नौका जब बढ़ती है तो क्या होती है? जल की लहर बढ़ती है। नौका से उठती जल हिलोर, क्योंकि जल शांत है, हम लोग पहले जान चुके हैं कि निश्चल जल है, जल में कोई हलचल नहीं है, लेकिन जब नौका चलती है, जब नाव जाती है तो जल क्या होता है? हिल पड़ता है। कहता है नौका से उठती जल हिलोर, हिल पड़ते नभ के ओर छोर। पूरा आसमान एक छोर से दूसरे छोर तक हिल जाता है। कैसे हिल जाता है? क्योंकि आसमान का प्रतिबिंब जल में पड़ रहा है, और जब जल हिला तो आसमान भी हिला। तो कह रहा है कि जैसे ही नाव से पानी हिलता है, आसमान एक छोर से लेकर दूसरे छोर तक पूरा हिल जाता है।
आगे लिखते हैं विस्फारित नयनों से, विस्फारित मतलब खुले नेत्रों से, बड़ी बड़ी आंखें करके, आंखें फाड़ करके देखना, विस्फारित नयनों, विस्फारित नयनों से निश्चल कुछ खोज रहे चालक दल। चालक दल कुछ खोज रहे हैं। कौन चालक दल? जो नाव को चलाने वाले मल्लाह हैं, वो लगातार कुछ न कुछ खोज रहे हैं, आंखें बड़ी बड़ी करके। भाई नाव है, चल रहे हैं, सोच रहे हैं कि क्या पता कुछ मछली निकल आए, मिल जाए, कोई सीपी बढ़िया मिल जाए, मोती मिल जाए, मूंगा मिल जाए, कुछ खोज रहे होंगे। कह रहे हैं ज्योतित कर जल का अंतस्थल, जल का जो अंदर का तल है ना, उसको ज्योतित कर, उसको प्रकाशमान करके, उस पर प्रकाश डाल डाल करके वो कुछ खोज रहे थे। जिनके लघुदीपों को अंचल, जिनके लघुदीपों को चंचल अंचल की ओट किए अविरल फिरती लहरें लुक छिप पल पल। अब देखिए क्या है, कुछ नहीं खोज रहे हैं वो, हो क्या रहा है, वो दीप दान कर रहे हैं। दीपदान समझते हैं, गंगा नदी में लोग जाते हैं स्नान इत्यादि करने के बाद दीप जला करके गंगा नदी में प्रवाहित कर देते हैं। कह रहे हैं कि जब हमारा चालक दल दीप जला करके गंगा में प्रवाहित कर दे रहा है ना, तो क्या हो रहा है, जो फिरती लहरें हैं ना, जो इधर की लहरें, वो लुक छिप करके उस दीप के प्रकाश से अपने अंतस्थल को ज्योतित कर रही हैं, प्रकाशमान कर रही हैं। वह दीप जो बहा दिएगा ना, लहरें उठती हैं गिरती हैं, तो कभी वो दीप छुप जाते हैं, कभी दिखने लगते हैं। तो वही कह रहा है फिरती लहरें लुक छिप पल पल, क्षण क्षण में कभी दिखती हैं कभी गायब हो जाती हैं, और उन लहरों में दीप तैरते चले जाते हैं। सामने शुक्र की छवि झिलमिल, सामने शुक्र यानी शुक्र को सामान्यतः लोग भोर का तारा कहते हैं, आधी रात के बाद दिखाई देने लगता है। शुक्र का नाम यहां पे आ गया, इसका मतलब आधी रात बीत चुकी है। कह रहे हैं सामने शुक्र की छवि झिलमिल, झिलमिल झिलमिलाती हुई अभी स्पष्ट छवि नहीं है, शुक्र सामने दिखाई दे रहा है। पैरती परीसी जल में कल, ऐसा लग रहा है कि शुक्र की छवि जब धरती पे पड़ रही है, ऐसा लग रहा है कि शुक्र की छवि जब गंगा नदी में पड़ रही है तो जैसे लग रहा है कि कोई देव परी यानी कोई परी उसमें तैर रही हो, कोई एंजल उसमें तैर रही हो। रूपहले कचों से हो ओझल, कच मतलब भी होता है बाल, जिसके बाल कैसे हैं, रूपहले हैं, कभी ओझल हो जाती है कभी दिखती है, लहरें उठती हैं तो ओझल हो जाती है, लहरें गिरती हैं तो फिर प्रतिबिंब दिखता है। तो कहते हैं रूपहले कचों से हो ओझल, ऐसा लगता है कि काले बालों में कभी खो जाती है कभी दिखाई देने लगती है। लहरों से घूंघट से झुक झुक दशमी का शशि निज तिर्यक मुख, लहरों से, चूंकि लहरें क्या हैं, वही साड़ी है, अभी हमने देखा ना पीछे के साड़ी की जो सिलवट है वो लहरें हैं। तो कह रहे हैं लहरों के घूंघट से झुक झुक, लहरों रूपी घूंघट से झुक झुक करके दशमी का शशि है, यानी आज दशमी तिथि है, पूर्णिमा नजदीक है इसलिए चंद्रमा सुंदर दिख रहा है। दशमी का शशि निज तिर्यक मुख, तिरछा नजर डाल रहा है गंगा पे। तिरछा नजर सबसे सुंदर माना जाता है, प्रेम का नजर मानता कहता है तिरछी आंखों से देख रहे हैं, सीधा नहीं देखता कोई, तिरछी नजरों से देखना प्रेम की निशानी मानी जाती है। कहते हैं तिर्यक मुख दिखला रहा है, तिरछा देख रहा है, धीरे धीरे देख रहा है। दिखलाता मुग्धा सा रुक रुक, मोहित होकर के रुक रुक करके दिखला रहा है। कभी चंद्रमा अपना चेहरा दिखा रहा है और कभी अपना चेहरा छुपा ले रहा है।
आगे चलेंगे, कहते हैं जब पहुंची चपला बीच धार, छिप गया चांदनी का कगार। दो बाहों से दूरस्थ तीर धारा का कृश कोमल शरीर आलिंगन करने को अधीर। अति दूर क्षितिज पर माल लगती भ्रू रेखा सी अराल, अपलक नभ नील नयन विशाल। मां के उर पर शिशुसा समीप सोया धारा में एक द्वीप, उर्मिल प्रवाह को कर प्रतीप। वह कौन विहग, वह कौन विहग क्या विकल कोक, क्या उड़ता हरने निज विरह शोक छाया की कोकी को विलोक। कहते हैं आगे, जब पहुंची चपला बीच धार, चपला मतलब बिजली, जब बिजली यानी आसमान की जो चमक है वो धार के ठीक बीचों बीच में पहुंची, यानी गंगा के ठीक बीच में जब बिजली चमकी है तो क्या होता है, छिप गया चांदनी का कगार। बीच में ही पानी इतना आलोकित तो हो गया कि चांदनी के जो कगार थे ना, जो दोनों बॉर्डर दिखाई दे रहे थे गंगा के, वो एक क्षण के लिए ओझल हो गए। दो बाहों से दूरस्थ तीर धारा का कृश कोमल शरीर। धारा रूपी शरीर कैसा है, कृश है। कृश का मतलब होता है पतला। धारा कैसी है, पतली। धारा रूपी जो शरीर है ना वो कृश है, कोमल है। और दो बाहें, जो दोनों तरह के जो किनारे हैं ना वो दोनों बाहें हैं, वह धारा रूपी शरीर को आलिंगन करने के लिए, अपनी गोद में लेने के लिए व्याकुल हैं। वो दोनों किनारे यानी जो दोनों बाहें थी एक क्षण के लिए गायब हो गई, छिप गई। आगे कहते हैं अति दूर क्षितिज पर बिटप माल। अति दूर, बहुत ज्यादा दूर। क्षितिज यानी, क्षिति का मतलब होता है पृथ्वी, क्षितिज जो पृथ्वी से उत्पन्न हो। सामान्यतः क्षितिज का अर्थ होता है जहां पर धरती और आकाश मिले हुए दिखाई देते, सुदूर, बहुत दूर। तो कह रहे हैं अति दूर क्षितिज पर बिटप माल, क्षितिज पर बिटप माल, बिटप यानी पेड़, पेड़ों की जो पंक्तियां हैं ना वो कैसी लगती हैं, भ्रू रेखा सी अराल। भ्रू का मतलब क्या होता है, भौहें, भौहों की रेखा की तरह दिखती हैं, अराल, काली काली सुंदर। कह रही है अति दूर, बहुत दूर क्षितिज पर जो पेड़ों की जो माला है ना वह ऐसा लगती है कि वो काली काली सुंदर सुंदर भौहें हों। अपलक नभनील नयन विशाल, और यह जो नयन है ना वो कहां से आएंगे, आसमान से। कह रहे अपलक नभनील, अपलक बिना पलक को गिराए यानी एकटक देखने वाला यह आसमान रूपी नेत्र कैसा विशाल। आसमान एक विशाल नेत्र है जो एकटक देख रहा है, और उस नेत्र की काली काली भौहें यानी उन पेड़ों की पंक्तियां हैं जो क्षितिज पर दिखाई दे रही हैं। मां के उर पर शिशु सा समीप, मां के हृदय पर शिशु जैसा एक छोटा सा द्वीप धारा में लेटा हुआ है। यानी धारा के बीच में एक जगह रेत का टीला दिखाई दिया तो कवि कह रहा है कि वह रेत का टीला ऐसा लग रहा है कि कोई मां के छाती पे छोटा सा शिशु लेटा हुआ हो।
मां के उर पर, उर मतलब होता है हृदय पर, शिशु जैसा, मां के हृदय के समीप एक शिशु जैसा छोटा सा द्वीप गंगा की धारा में लेटा हुआ है। उर्मिल प्रवाह को कर प्रतीप, जो उर्मिल प्रवाह को रोक रहा है। उर्मिल यानी ऊर्मी मतलब होता है लहर, उर्मिल प्रवाह लहरों वाले प्रवाह, लहरों वाले जल के प्रवाह को प्रतीप कर रहा है, रोक रहा है वह द्वीप। ऐसा लगता है कि मां के सीने पे एक छोटा सा शिशु लेटा हो। आगे कह रहे हैं वह कौन विहग, और जो छाया पड़ रही है कभी कभी, मैंने बताया ना जैसे बिजली चमकी तब तो प्रकाश हुआ, लेकिन बिजली नहीं चमकी तो छाया। तो कह रहा वह कौन विहग, ऐसा लग रहा है क्या कि कोई ऊपर से पक्षी छाया रूपी कोकी को देख करके अपने शोक को हरने के लिए उड़ रहा है। यानी कोई कोक पक्षी, कोक पक्षी बोलते हैं, अपने यहां चकवा और चकई की कहानी आती है, आप लोग सुने होंगे। तो कह रहा कोई चकवा पक्षी अपनी प्रियतमा चकई को देख करके कहीं अपने शोक को हरने के लिए तो नहीं उड़ रहा ऊपर। यानी छाया का किसमें ले लिया मानवीकरण, कोक पक्षी पर। आगे कहते हैं, आगे कहते हैं पतवार घुमा अब प्रतन उभार, नौका घूमी विपरीत धार। डाणों के चल करतल पसार, भर भर मुक्ताफल फेनस फार, बिखराती जल में हार हार। चांदी के सांपों सी रिलमिल नाचती रश्मियां जल में चल, रेखाओं सी खिंच तरल सरल। लहरों की लतिकाओं में खिल सौ सौ ससी, सौ सौ उड़ झिलमिल, फैले फूले जल में फेनिल। अब उथला सरिता का प्रवाह, लग्गी से ले ले सहज था, हम बड़े घाट को सहोत्साह। कह रहे हैं पतवार घुमा अब प्रतन उभार, पतवार घूमी और भार क्या हुआ, प्रतन, तनु का मतलब होता है हल्का, भार कम हो गया, क्योंकि लहरों के जब बीच में थी तो लहरों का दबाव था तो नाव पे भार ज्यादा था। अब क्या हुआ, नाव किनारे जा रही है। कह रहे हैं पतवार घुमा अब प्रतन भार, पतवार घूम गई, नाव किनारे की तरफ चल पड़ी। पतवार कहते हैं नाव को चलाने के लिए जो लग्गी लगी होती है जिसमें ऐसे चपटा आ, आ, उसमें बना होता है, पटरा लगा होता है, जिससे पानी को इधर उधर करते हैं तो नाव घुमाते हैं। पतवार नाव को चलाने के लिए जो उसका स्टीयरिंग व्हील कह लीजिए, समझ लीजिए। तो कह रहे हैं पतवार घुमा अब प्रतन भार, क्योंकि भार हल्का हो गया है, अब पतवार घुमाओ। और नौका घूमी विपरीत धार, धार के विपरीत घूम गई, धार के साथ साथ किनारे जा रही थी, अब धार के विपरीत होकर के किनारे की तरफ बढ़ पड़ी। डाणों के चल करतल प्रसार, डाणों के चल, डाण का मतलब होता है ऊंचा स्थान, जो डाण का मतलब होता है ऊंचा स्थान, जो नदी के किनारे का जो ऊंचा स्थान है ना, जहां पे नदी समाप्त होने का मिट्टी शुरू होती है, तो क्या डाणों के चल करतल पसार, ऐसा लगता है कि हाथ फैला करके वो आलिंगन करने के लिए बुला रहे हैं।
करतल पसार हाथ फैला करके वो हमको बुला रहे हैं। भर भर मुक्ताहल फेन स्फार, फेन झाग, स्फार का मतलब ऊंचाई, माने झाग बहुत ज्यादा इकट्ठा करके, और झाग कैसा दिख रहा है? मुक्ताहल, ऐसा लग रहा है कि मोतियों का संग्रह है। मुक्ता मतलब मोती, हल का मतलब होता है समूह। मोतियों के समूह जैसे झाग इकट्ठा करके दोनों किनारे हम लोगों को अपनी तरफ बुला रहे हैं। जैसे लगता है कि मोती रूपी उपहार लेकर के वो बैठे हैं, हमको अपनी तरफ बुला रहे हैं। भर भर मुक्ताहल फेनसफार, यानी जो सफेद झाग पानी की लहरों से उत्पन्न हो रहा है, उस झाग रूपी मोती लेकर के दोनों किनारे अपने हाथ फैला करके हमको अपनी तरफ बुला रहे हैं। चांदनी के सांपों सी रिलमिल, चांदनी के सांपों सी रिलमिल, चांदनी के सांप, ऐसा लग रहा है कि लहरें उठ रही जो गिर रही हैं ना, वह चांदनी के सांप, यानी ऊपर से जब चांदनी पड़ रही तो लहरों पे जो रेखाएं दिख रही हैं ना, चांदी के सांपों जैसी क्या दिख रही हैं? रश्मियां, यानी ऊपर से पड़ने वाला प्रकाश। रश्मि कहते हैं जो किरणें होती हैं उन किरणों को, तो रश्मियां नाच रही हैं जल में। और आगे कहती हैं रेखाओं सी खिंच तरल सरल, ऐसा लग रहा है कि रेखाएं खींच दी जा रही हो पानी में। तरल और सरल, तरल मतलब पानी में, सरल मतलब सीधी, सीधी रेखाएं कभी-कभी खींच जा रही हैं। ऐसा लग रहा है कि या तो वो चांदी के सांप होंगे और नहीं तो रश्मियों की रेखाएं होंगी। रश्मियों यानी किरण प्रकाश की। कहते हैं लहरों की लतिकाओं में खिल, और जो लहरें ऐसी लग रही हैं अब कि लहरें लता हों, लता यानी ऐसे पौधे जो किसी पेड़ इत्यादि का सहारा लेके ऊपर चढ़ते हैं। तो कह रहे हैं कि लहरों की लतिकाओं में, माने लहरों रूपी लता में खिले हुए हैं कौन? सौ सौ शशि, सौ सौ चंद्रमा, एक दो चंद्रमा नहीं, सौ सौ चंद्रमा, क्योंकि लहरें उठ रही गिर रही हैं, सब में प्रतिबिंब अलग अलग बन रहा है। कह रहे सौ सौ चंद्रमा, सौ सौ उडु, उडु का मतलब क्या होता है? जुगनू, उडु मतलब जुगनू। यहां पे तात्पर्य किससे आया है? तारों से, माने सौ सौ तारे, सौ सौ चंद्रमा, ऐसे लग रहा है कि किसी लहरों रूपी लता में खिले हुए हों पुष्प की तरह। और आगे कहते हैं अब उथला, नहीं क्षमा चाहूंगा, ऐसा लग रहा है कि सौ सौ जुगनू, जुगनू यानी तारे इसमें खिल रहे हों लता में। आगे कहते हैं फैले फूले जल में फेनिल, फैले फूले यानी फेनिल जल में, फेनिल जल मतलब झाग युक्त जल, जहां पे झाग बहुत ज्यादा है उस जल को बोलते हैं, फेन मतलब होता है झाग, झाग युक्त जल में ऐसा लग रहा है कि वो खिले हुए हैं। आगे कहते हैं अब उथला सरिता का प्रवाह, अब सरिता का प्रवाह कैसा है? उथला है, उथला मतलब सतही हो गया, अब गहराई खत्म हो गई, अब उथला है, चपटा है। अब उथला सरिता का प्रवाह लग्गी से ले ले सहज था। लग्गी मतलब होता है लाठी, डंडा, डंडा को नीचे गिरा करके अंदाजा लिया जा रहा है कि यहां पानी कितना है, नाव चढ़ाया जाए कि रोक लिया जाए। भाई पानी कम होगा, मिट्टी होगी, नाव चढ़ा देंगे तो नाव अटक जाएगी। तो लग्गी से थाह लेकर के अंदाजा ले लेकर के हम लोग उत्साह सहित घाट की तरफ बढ़े कि हाँ अब हम लोग घाट पर किनारे आ गए, अब हम उतरेंगे।
अगला स्टेंजा जो है ना, वो जीवन का यथार्थ समझाता है, इस कविता का मॉरल बताता है। ज्यो ज्यो लगती नाव पार उर्मे आलोकित शत विचार, इस धारा सी है जग का क्रम शाश्वत, इस जीवन का उद्गम शाश्वत है गति शाश्वत संगम। शाश्वत नभ का नीला विकास, शाश्वत शशिका यह रजत हास, शाश्वत लघु का शाश्वत लघु लहरों का विलास। हे जग जीवन के कर्णधार, जन्म मरण के आर पार, शाश्वत जीवन नौका विहार। शाश्वत जीवन नौका विहार। मैं भूल गया अस्तित्व गान जीवन का यह शाश्वत प्रमाण, करता मुझको अमरत्व दान। कह रहा है कवि सोच रहा है कि जैसे जैसे नाव पार लग रही है ना, जैसे जैसे नाव किनारे पे पहुंच रही है ना, हृदय में बहुत सारे विचार आ रहे हैं। क्या विचार आ रहे हैं? कह रहे हैं इस धारा की तरह ही तो संसार का क्रम भी है। जिस संसार में हम लोग रहते हैं ना, जैसी ये धारा है वैसे हमारा संसार है। जैसे इस जीवन का उद्गम शाश्वत है, शाश्वत का मतलब होता है ध्रुव सत्य, जो कभी बदलेगा नहीं, यूनिवर्सल ट्रुथ। शाश्वत मतलब जो हमेशा से सत्य है, जो असत्य हो ही नहीं सकता। तो कह रहे जीवन का क्रम शाश्वत है, जीवन का उद्गम का मतलब होता है जीवन की शुरुआत शाश्वत है। जैसे ये धारा शुरू हुई है वैसे जीवन शुरू होगा। कह रहे शाश्वत है गति, शाश्वत संगम, शाश्वत है गति, गति भी एकदम शाश्वत है, कंफर्म है कि जीवन है तो गति रहेगी। अब उस गति को कितना सुंदर हम बना लेते हैं ये हमारे ऊपर निर्भर करता है। शाश्वत संगम, संगम का मतलब होता है मिल जाना, किससे? परमात्मा तत्व से मिल जाना। जैसे यह नदी भी एक दिन जाकर के समुद्र में मिल जाएगी, वैसे ही संगम भी शाश्वत है, निर्धारित है, पहले से प्रतिष्ठित है कि संगम होगा ही होगा। आगे कहते हैं शाश्वत नभ का नीला विकास, नभ का जो नीला विकास है यानी आसमान का जो प्रसार है, जो फैलाव है, वो भी शाश्वत है। वैसे हम भी तो अपने व्यक्तित्व का विकास कर सकते हैं, यानी हमारे भी व्यक्तित्व का विकास, हमारे भी यश कीर्ति वैसी ही बढ़ सकती है जैसे नभ बढ़ा हुआ है। और आगे कहते हैं शाश्वत शशिका यह रजतहास, यह शशिका रजतहास यानी यह जो चंद्रमा की हंसी है, कैसी? चांदनी युक्त हंसी। चांदनी का मतलब यहां पे किससे लिया है? चांदनी का स्पर्श लिया है वैभव से। हम अपने सामर्थ्य, अपने बलबूते पे कुछ इतना कमा तो सकते हैं ना कि हमारी हंसी भी सुंदर दिखाई दे, यानी हमारे अंदर भी उल्लास आवे। कहते हैं शाश्वत लघु लहरों का विलास, विलास का मतलब होता है आनंद। छोटी छोटी लहरों का जो विलास है ना, यानी हमारे जीवन में जो छोटी छोटी खुशियां आती है ना, उस पर आनंदित होएं। ऐसा नहीं है कि छोटे जो दुख आवे तो दुखी होएं, छोटे छोटे दुख आवे तो उसे समभाव से निकाल ले जाना चाहिए, लेकिन जब खुशियों का मौका मिले तो उसे सेलिब्रेट करना चाहिए। तो कह रहे हैं शाश्वत लघु लहरों का विलास, छोटी छोटी लहरों का जो विलास वो भी शाश्वत है, लगातार है। कह रहे हे जग जीवन के कर्णधार, हे परमपिता परमेश्वर, हे जग जीवन के कर्णधार। कर्णधार मतलब कान पकड़ने वाले, कान पकड़ने वाले मतलब हमको सही रास्ते पे ले चलने वाले। हे जग जीवन के कर्णधार, हे इस जीवन के कर्णधार भगवान, कह रहे हैं चिर जन्म मरण के आर पार। देखिए जन्म और मरण भी चिर है, अस्थाई है। जन्म भी हुआ है तो मृत्यु भी होगी, अगर मृत्यु हो गई तो जन्म भी होगा। चिर जन्म मरण के आर पार माने जन्म और मरण के बाहर शाश्वत जीवन नौका विहार। यह जीवन रूपी नौका का जो विहार है ना, यह शाश्वत है। यानी जन्म हुआ है तो मरण तो होगा, लेकिन इन दोनों के बीच में क्या है, नौका विहार है। नौका विहार का मतलब जीवन में आनंद के जो पल हैं उनको स्वीकार करने की आवश्यकता है और उस पर अच्छा काम करने की जरूरत। मैं भूल गया अस्तित्व ज्ञान जीवन का यह शाश्वत प्रमाण। मैं अपने अस्तित्व को भूल गया था। कवि कह रहा मेरा अस्तित्व क्या है, यानी मेरे जीवन में इतनी खुशियां, इतने आनंद और इतने सुंदर विषय हैं, यह मुझे भूल गया था। आज नौका विहार देख करके मुझे मिल गया शाश्वत प्रमाण, मुझे सर्टिफिकेट मिल गया कि नहीं, मैं अच्छा कर सकता हूं, आनंद के लिए कहीं कोई कमी हमारे जीवन में नहीं है। करता मुझको अमरत्व दान। यह नौका विहार जो है ना, आज मेरे मन मस्तिष्क को खोल दिया और आज मुझे अमरत्व प्राप्त हो गया। अमरत्व प्राप्त हो गया यानी आज मैं अपने जीवन के यथार्थ को समझ गया। अब मैं हर जगह केवल अपने अंदर उल्लास खोजूंगा, अच्छी चीजों का अनुभव करूंगा। जो नकारात्मक विचारधाराएं हैं मैं उनको अपने आसपास कभी फटकने नहीं दूंगा। तो ये था नौका विहार। अगला वीडियो जो हम लोग बनाएंगे तो परिवर्तन पढ़ेंगे। लेकिन मुझे लगता है कि जिन लोगों ने भी हमारे सेशन को बाद में ज्वाइन किया उन्हें मेरा चैनल सब्सक्राइब कर ही लेना चाहिए। और जो लोग भी मेरे साथ पहले से जुड़े थे उन्हें तो पता भी है कि इतना बेहतर तरीके से हम लोग यहाँ पे पढ़ते हैं। तो चलिए फिर मिलते हैं, जल्दी तैयारी करते हैं अगले वीडियो की। और आप सभी लोग प्लीज जहां कहीं भी कोई समस्या है तो हमारे कमेंट बॉक्स में डाल दीजिएगा, मैं उसका जवाब देने का प्रयास करूंगा। जल्दी मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। आप सभी लोगों के उज्जवल भविष्य की मंगल कामना के साथ मैं रविकान्त त्रिपाठी, नमस्कार, सत श्री अकाल। जय।